आपका स्वागत है आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूं कि बाजू की बाजू की कटिंग कैसे की जाती है चलिए करते हैं कटिंग सबसे पहले लेंगे हम इस चकूर कपड़ा हम नापेंगे बाजू की लेंद 15 इंच बाजू की चोड़ाई है 5.5 इंची मुड़ा हमारा 5.5 इंची है उसमें हम 1.5 इंची एक्स्ट्रा करेंगे 7.5 इंची फिनिशान लगा लेंगे यहाँ से लेंगे हम 5.5 इंची मुड़े की गुलाई के लिए बोटम लेना है हमें 5 इंची इंची लेंगे हम मार्जन के लिए एक्स्ट्रा इंची मुड़े के लिए निशान लगा लिया है अब करेंगे हम गुलाई पीछे की यह मैंने पीछे की गुलाई का निशान लगा दिया है अब करेंगे हम आगे की गुलाई अब मैं इसमें निशान लगा दूंगी यह मैंने सीधी शीरता निशान लगा दिया है फिटिंग का अब हमने दो इंच लिया है मार्जन बोटम के लिए मोडने के लिए हमारी पंदरा इंच लंबाई थी इसलिए हमने तेरा इंच रखना है तो बोटम के लिए लिए मैंने पाच इंच और डेरे इंच मार्जन यह मैंने कर दी पीछे की गुलाई यह आगी की गुलाई पीछे गुलाई से में 1 इंच आगे गुलाई के लिए लेना है 1.5 इंच मेने मार से चोड़ दिया है और 1.5 इंच बोटम के लिए यह माई लंबाई है 15 इंच 13 इंच हम त्यार चाहिए 2 इंच मार जन के लिए आप देखिए दूस्तों हम करेंगे इसकी कटिंग पीछे की कटिंग करनी है मैं ने कटिंग कर ली है दोस्तों यह तियार है हमारी बाजो की ऐसी निशान हमें इस रखके दूसरी बाजू में भी लगाना है सेम सेम मैंने बोटम लिया है सेम मैंने गुलाई करी है आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करना ना वो